नमस्कार और स्वागत। मेरा नाम है ललित और आप जुड़ चुके हैं Legal Clinic By Lalit के साथ। आज बात करते हैं human rights की। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम इसके Meaning और Definition को, फिर जानेंगे कि human rights के ऑब्जेक्ट क्या-क्या होते हैं, फिर समझेंगे इसके Sources को और फिर समझेंगे Kinds of human rights कितने तरह के होते हैं और फिर जानेंगे कॉन्सेप्ट और ओरिजिन ऑफ human rights कि आखिर human rights का जन्म कहाँ से हुआ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं human rights की। तो ये दो वर्ड से मिलके बना है, ह्यूमन और राइट्स, यानी राइट्स ऑफ एवरी मैन, हर आदमी के अधिकार, यानी हर व्यक्ति को जो अधिकार दिए जाते हैं उन्हें human rights कहा जाता है। तो अगर इसको डिफाइन करना हो तो आप ये कह सकते हैं कि human rights वो बेसिक राइट्स और फ्रीडम है जो हर व्यक्ति को दिए जाते हैं उसकी बर्थ के साथ ही, चाहे वो संसार में कहीं भी जन्म ले। तो ये इनको बेसिक राइट्स भी कहा जाता है, इनहेरेंट राइट भी कहा जाता है, बर्थ राइट भी कहा जाता है और नेचुरल राइट्स भी कहा जाता है। इनको इनएलिनेबल राइट्स भी कहा जाता है क्योंकि ये हर व्यक्ति के साथ होते हैं और इनको ट्रांसफर नहीं किया जा सकता। ये वो अधिकार होते हैं जब कोई भी व्यक्ति एज ए ह्यूमन जन्म ले लेता है तो उसके जन्म के साथ ही उस व्यक्ति के साथ हो जाते हैं। ये वो अधिकार होते हैं जो हर व्यक्ति को दिए जाते हैं, चाहे वो किसी भी कास्ट का हो, किसी भी पंथ का हो, किसी भी रिलीजन से बिलोंग करता हो, किसी भी सेक्स का हो और कोई भी नेशनैलिटी हो, और इन अधिकारों को कभी भी छीना नहीं जा सकता। They can never be taken away. हाँ, इनको रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है कुछ एक सर्कमस्टांसेस में, जो हम आगे की वीडियोस में समझेंगे। आइए अब बात करते हैं इसकी Definition की। तो बहुत सारे पढ़े लिखे लोगों ने human rights को अपने अपने तरीके से डिफाइन किया। सबसे पहले बात मिस्टर जे एस वर्मा की। इन्होंने human rights को ह्यूमन डिग्निटी से जोड़ा। इन्होंने कहा कि किसी भी व्यक्ति के वो अधिकार जो उस व्यक्ति की प्रोटेक्शन और मेंटेनेंस, किस चीज की, डिग्निटी की, उसके सम्मान की रक्षा के लिए जरूरी होते हैं और जिनकी वजह से उस व्यक्ति की पर्सनैलिटी डेवलप होती है, उन अधिकारों को human rights कहा जा सकता है। उसके बाद डॉक्टर डी डी बसु, इन्होंने कहा कि human rights वो मिनिमम राइट्स होते हैं जो हर व्यक्ति को एक स्टेट के अगेंस्ट दिए जाते हैं या पब्लिक अथॉरिटी के अगेंस्ट दिए जाते हैं, जस्ट because वो ह्यूमन रेस में पैदा हुआ है और इसमें किसी भी और चीज को कंसिडर करना जरूरी नहीं होता। अब बात करते हैं पहली फॉर्मल Definition की जो कि किसी एक्ट में डिफाइन की गई। सेक्शन टू डी जो है protection of human rights act 1993 का, वो ये कहता है कि ये वो अधिकार हैं जो लाइफ, लिबर्टी, इक्वालिटी, डिग्निटी को गारंटी करते हैं और ये संविधान के द्वारा दिए गए हैं और ये इंटरनेशनल कॉन्वेंट्स के द्वारा भी दिए गए हैं और भारत के कोर्ट में इनको एनफोर्स किया जा सकता है। अब बात करते हैं डॉक्टर पुरोहित की Definition की। इन्होंने human rights को उन बेसिक वैल्यूज को बताया जो कि हर व्यक्ति को दिए जाते हैं, चाहे वो संसार के किसी भी देश में पैदा हुआ हो। आइए बात करते हैं human rights के ऑब्जेक्टिव्स की। human rights क्यों जरूरी होते हैं? तो सबसे पहले human rights ह्यूमन डिग्निटी और फ्रीडम के लिए जरूरी होते हैं। ये human rights overall personality develop करते हैं किसी भी इंडिविजुअल की, उनके अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट जगाते हैं। human rights प्रमोट करते हैं हार्मनी को, अंडरस्टैंडिंग को और एप्रिसिएशन को। human rights हर व्यक्ति को प्रोटेक्ट करते हैं, चाहे वो किसी भी कास्ट, किसी भी सेक्स, किसी भी रिलीजन से पैदा हुआ हो। और ह्यूमन राइट डेमोक्रेसी को भी प्रोटेक्ट करते हैं, जस्टिस को बढ़ावा देते हैं और human rights फ्रेंडशिप को बढ़ाते हैं लोगों और देशों के बीच में। आइए अब बात करते हैं sources of human rights की। human rights बेसिकली आए कहां से? तो सबसे पहला सोर्स जो माना जाता है human rights को, वो माना जाता है UDHR, universal declaration of human rights, जिस आइडिया को 1942 में कंसीव किया गया और एडॉप्ट किया गया 1948 में। दोस्तों, पहली बार इंटरनेशनल लेवल पे सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद human rights की जरूरत को महसूस किया गया। ये माना गया कि लोगों के पास कुछ एक अधिकार, कुछ एक फ्रीडम होनी चाहिए यूनिवर्सल लेवल पे। दूसरे सोर्स की अब बात करें तो इसको माना गया international treaty and convents. International level पे जो भी देशों के बीच में समझौते होते हैं वो उन देशों को मानने ही पड़ते हैं और इसी वजह से ये दूसरा सोर्स बना। ऐसे ही आ, कुछ रीजनल ट्रीटीज भी होती हैं, जैसे यूरोप वालों ने अपना एक कॉन्वेंट बनाया, अमेरिकन वालों ने अपनी एक ट्रीटी बनाई, अफ्रीकन वालों ने अपना एक चार्टर बनाया, ताकि वो अपने अपने रीजन में human rights को प्रमोट कर सकें। तो ये भी एक सोर्स बना human rights के लिए। और फिर यूनाइटेड नेशंस जो चार्टर लेके आया वो सभी देशों पे लागू हुआ, ये भी सोर्स बना। तीसरे सोर्स की अगर बात करें तो इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारे लॉ ऐसे हैं जो कि कुछ प्रैक्टिसेस को प्रोहिबिट करते हैं, जैसे जेनोसाइड की प्रैक्टिस को प्रोहिबिट किया जाता है, स्लेवरी की प्रैक्टिस को मना किया जाता है कि आप नहीं कर सकते, किसी भी व्यक्ति को आप टॉर्चर नहीं कर सकते या किसी के साथ इनह्यूमन ट्रीटमेंट नहीं कर सकते। तो ये जो ट्रेडिशंस फॉलो करते हैं तरह-तरह के लोग इंटरनेशनल लेवल पे, ये ट्रेडिशन आगे जाके लॉ बन जाते हैं और ये सोर्स बनते हैं human rights का। चौथा है जुडिशियल डिसीजंस। तो जो सुप्रीम कोर्ट अलग-अलग देशों के डिसीजंस देते हैं रिगार्डिंग human rights, वो एक इंपॉर्टेंट सोर्स माने जाते हैं human rights का। और फिर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जो भी डिसीजन आते हैं ह्यूमन राइट को लेके, उसे भी एक सोर्स माना जाता है। फिर आता है ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन। तो दोस्तों, जब यूनाइटेड नेशन का गठन हुआ और बहुत सारे देश उसमें शामिल हुए तो वहां पे बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स बनाए गए, जर्नल्स बनाए गए, आर्टिकल्स लिखे गए, बहुत सारा पेपर वर्क हुआ। ये भी एक सोर्स बना human rights का, जिसने डिफाइन किया कि human rights कौन-कौन से होंगे और किस-किस लेवल पे human rights को प्रमोट किया जाएगा। अब बात करते हैं जनरेशन ऑफ human rights की, यानी human rights बेसिकली कितनी तरह के होते हैं। सबसे पहले सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स, इन्हें फर्स्ट जनरेशन राइट भी कहा जाता है। सेकंड Economic, social and cultural rights, इन्हें सेकेंड जनरेशन राइट भी कहा जाता है। और फिर आता है कलेक्टिव राइट। इनकी डिटेल हम नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करेंगे। इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। सबसे पहले बात सिविल और पॉलिटिकल राइट। तो जैसा कि इसके नाम से ही पता लग रहा है, ये वो राइट्स होते हैं जो सिविल और पॉलिटिकल अधिकार देते हैं व्यक्तियों को। जैसे राइट टू लाइफ, जीने का अधिकार, सिक्योरिटी का अधिकार, किसी भी टॉर्चर से बचने का अधिकार, किसी भी इनह्यूमन और डिग्रेडिंग ट्रीटमेंट से बचने का अधिकार, कुछ भी सोचने का अधिकार, फ्रीडम ऑफ रिलीजन का अधिकार, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट का अधिकार, ये सिविल राइट्स में काउंट किए जाते हैं। और पॉलिटिकल राइट्स की अगर बात करें तो पॉलिटिकल राइट्स कौन से होंगे? आप वोटिंग का अधिकार आपको दिया जाता है और इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ये अधिकार आपको दिया जाता है, ये पॉलिटिकल राइट। दूसरे अधिकारों की बात करें तो social, economical and cultural rights. इसको ऐसे याद कीजिएगा, रोटी, कपड़ा और मकान, यानी adequate food, right to clothing और राइट टू हाउसिंग, ये अधिकार दिए जाते हैं। Right to education, right to physical and mental health, ये अधिकार आपको दिए जाते हैं। और सोशल सिक्योरिटी का जो अधिकार है वो इन अधिकारों में शामिल होता है। इनको पॉजिटिव राइट्स भी कहा जाता है क्योंकि ये स्टेट को कहते हैं कुछ करने के लिए कि आप कपड़ा दीजिए, आप मकान दीजिए रहने के लिए, आप एडिक्वेट फूड दीजिए, आप एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को प्रमोट कीजिए, आप एजुकेशन दीजिए लोगों को। तो स्टेट को ये काम करने के लिए कहते हैं, इसलिए इनको पॉजिटिव राइट्स भी कहा जाता है। और ये राइट्स बेसिकली सोशल इक्वालिटी पे बिलोंग करते हैं और ये समाज में धीरे-धीरे एक्सेप्ट किए जाते हैं। अब बात करते हैं तीसरे राइट्स की तरफ जो है basically collective rights. Collective rights का मतलब ये किसी भी एक व्यक्ति का अधिकार नहीं होता, ये एक पूरी सोसाइटी और कम्युनिटी या ग्रुप ऑफ पीपल को दिए गए अधिकारों की बात करता है, इसीलिए इन्हें ग्रुप राइट भी कहा जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे समझिए, राइट टू डेवलपमेंट, यानी एक रोड बनाया गया, वो रोड किसी भी व्यक्ति का तो नहीं है, वो पूरे समाज का है, पूरी सोसाइटी का है या फिर एक ग्रुप ऑफ पीपल का है, तो इस राइट को कलेक्टिव राइट कहा जाता है। Right to safe environment, right to peace, right to self determination, ये वो अधिकार होते हैं जो कोई व्यक्ति अकेले एंजॉय नहीं करता बल्कि वो ग्रुप ऑफ पीपल के साथ को एंजॉय करता है। आइए अब बात करते हैं कि human rights का कॉन्सेप्ट बेसिकली आया कहां से। तो सबसे पहले अगर बात करें तो बात करते हैं हम वैदिक एरा। वैदिक एरा में लोगों को एक पर्टिकुलर सेट ऑफ स्टैंडर्ड दिया गया था कि आप ऐसे रह सकते हैं, एक डिग्निटी थी, एक सम्मान लोगों को दिया जाता था। माना जाता है कि human rights का जन्म वहीं से हुआ। दूसरी अगर बात करें कि मॉडर्न एरा में कॉन्सेप्ट कहां से आया, तो मॉडर्न एरा में कॉन्सेप्ट आया मैग्ना कार्टा से। मैग्ना कार्टा को याद रखने के लिए ना एक कहानी सुनिए। एक राजा था जिसका नाम था किंग जॉन, इंग्लैंड में। उसने बहुत सारे हैवी टैक्सेस लगा रखे थे जनता के ऊपर। तो इंग्लैंड की जनता एक दिन भड़क गई, उन्होंने प्रोटेस्ट किया और उन्होंने एक पेपर बनाया जो कुछ लोग उस डॉक्यूमेंट को राजा के पास लेके गए और उसमें क्या था उन्होंने कुछ राइट्स को डिमांड किया कि हमें कुछ अधिकार दिए जाएं। क्या अधिकार दिए जाएं? कि जब भी आप टैक्स लगाएं तब वो टैक्स बिना किसी कॉमन काउंसिल के अप्रूवल के ना लगाए जाएं। दूसरा उन्होंने बोला कि जब किसी व्यक्ति को जेल की जाए तो उस व्यक्ति का ट्रायल हो उससे पहले। और तीसरा उन्होंने मांगा इंग्लैंड के अंदर व्यापारी को ये अधिकार हो कि वो फ्रीली ट्रेवल कर सके। ये पहला डॉक्यूमेंट माना जाता है जिसमें human rights की बात की गई थी, पहला फॉर्मल डॉक्यूमेंट जिसमें human rights को डिफाइन किया गया। 1216 से 1217 के बीच में जो इंग्लैंड की पार्लियामेंट थी उसने मैग्ना कार्टा को कंफर्म कर दिया। बारह सौ सत्तानवे में मैग्ना कार्टा को एक रीडिफाइंड फॉर्म में कंफर्म किया गया और उसको और बेहतर तरीके से बनाया गया। उसके बाद पेटिशन ऑफ राइट्स आया 1628 में, जिसमें पार्लियामेंट ने सिविल लिबर्टीज की डिमांड करी राजा के आगे और कुछ एक डॉक्यूमेंट भेजे कि ये सिविल लिबर्टीज तो आपको लोगों को देनी ही पड़ेगी। human rights को फर्दर इंप्रूव किया गया और पेटिशन को भी एनहेंस किया गया। उसके बाद आया बिल ऑफ राइट्स 1689 में, इसमें सिविल राइट्स को क्लियरली डिफाइन कर दिया गया और इसको कानूनी रूप दे दिया गया 1689। ये सब कुछ इंग्लैंड में चल रहा था। उसके बाद आया वर्जीनिया डिक्लेरेशन 1766। इसके अंदर ये डिक्लेयर किया गया कि हर व्यक्ति के कुछ फंडामेंटल राइट हैं और उसको वो नेचुरली राइट दिए गए हैं कि हर व्यक्ति फ्री है, इंडिपेंडेंट है और उसके जन्म के साथ ही उसको कुछ अधिकार मिलते हैं। उसके बाद आया कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ यूएसए 1787। ये बहुत इंपॉर्टेंट चेंज था। इसके अंदर बहुत सारे फंडामेंटल और human rights की बात की गई। 1789 में, 1869 में और 1919 में यूएस कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया गया और फंडामेंटल राइट को और बेहतर तरीके से डाला गया। यूएस कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रेरित किया फ्रेंच डिक्लेरेशन को, जो कि 1789 में आया और इसमें राइट ऑफ मैन और सिटीजन की बात। फिर आया universal declaration of human rights UDHR 1948 में। जब वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में जो देश शामिल थे उन्होंने human rights को एक्सेप्ट किया कि human rights होने चाहिए और यूनिवर्सली होने चाहिए, यानी सभी देशों को अपने देशों में फंडामेंटल राइट लागू करने चाहिए और उन्हें प्रोटेक्ट करना चाहिए। और फिर आए इंटरनेशनल कॉवेनेंट्स 1966 में। सबसे पहले आईसीसीपीआर और आईसीईएसपीआर, इन दोनों को 16 दिसंबर 1966 को अडॉप्ट किया गया यूएन जनरल असेंबली में। तो दोस्तों ये हो गया हमारा ह्यूमन राइट का टॉपिक खत्म। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, नॉलेजेबल लगा तो उस अंगूठे के निशान को हल्का सा दबा देना ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिल जाए और मैं ऐसे ही आपके लिए वीडियोस बनाता रहूं। और कुछ ज्यादा ही अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें और सशक्त बने। जय हिंद, जय भारत।